दिलीप उस जगह को देखते हुए खुद से बरबडाता है। दिलीप फिर से निराश हो जाता है। दिलीप निराश हो जाता है। वो मूर्तियों निराश हो जाता है। उसे एक टक नजर से देखने पर तो कभी-कभी ऐसा लगता था जैसे वो कोई मूर्ती नहीं, वहाँ पर सच में यक्षुनी हो। दिलीप उस मूर्ती में एक और बात नूटिस करता है कि उस मूर्ती के कान में एक जुमका था, सोने का जुमका जो अंधेरे में और जाधा चमक रहा था। उस सोने के जुमके को देखकर दिलीप के आँखे चौंध्या गई थी, अब उसे लगने लग जाता है कि वो एकदम सही जगह पर आया था। हो नहो अगोरी ने गुप्तधन वहीं कहीं चुपाया था, उसे उसके अंदर से आवाजे आने लग जाती है। उसका मन बार-बार यही कहने लग जाता है कि अगोरी का गुप्तधन वहीं है, बस उसे ढूणने मात्र की देर है। दिलीप बॉकलाहर्ट के साथ उस मंदिर में से वो जुमका निकाल लेता है। और अगला जुमका निकालने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाने लग जाता है। अभी उसने अपना हाथ आगे बढ़ाय ही था कि तब ही वो देखता है कि उस मूर्ती के कान में दूसरा जु जुमका था वो भी उसके हाथ से छूट जाता है और नीचे गिर जाता है। जुमके वापस से उस मूर्ती के कान में लगाने लग जाता है। जैसे ही पानी दो हिस्सों में बढ़ता है दिलीप को उस नदी के बीचों बीच एक संदूग दिखाई देता है। वो बॉकलाहट के साथ उस संदूग के पास पहुँचता है और उसे खोलने लग जाता है। जब दिलीप उस संदूग को खोलता है तो उसकी आँखे खुली की खुली रह जाती है। वो संदूग हीरे जवाहराद सोने चांदी से भरा हुआ था। दिलीप इतने सारे धन को एक साथ देख कर पगला जाता है और पागलों की तरह चीकते हुए कहता है। मिल गया, मिल गया मुझे, मुझे अगोरी का गुप्त धन। उसके हाथों में दर्द होने लग जाता है, वो ठकने लग जाता है। दिलीप उस संदूक के अंदर का सामान बाहर निकाली रहा था कि तब ही वो नोटिस करता है कि वो संदूक में से सामान तो बाहर निकाल रहा था पर उसके अंदर का सामान कभी नहीं हो रहा था बल्कि वो अभी भी उतना ही था जितना तब था जब उसने संदूक को खोला था दिलीप के समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा था उसे लग रहा था ये उसका कोई वहम है इसी वज़े से वो इन चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता है बल्कि हाथ दर्ध होने के बावजूद भी संदूग के अंदर का सामान बाहर निकालते रहता है पर कुछी देर में उसे इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि ये सब उसका वहम नहीं था बल्कि हकीकत में संदूग का सामान कम नहीं हो रहा था वो उतने का उतना ही था अगली इपल दिलीप को समझ आ जाता है कि उसके हाथ में जो संदूग लगा था वो कौन सा संदूग था वही संदूग जिसकी उसने बचपन में उसकी मां से कहानिया सुनी थी पर कभी यकीन नहीं किया था हम कहानियों को तब तक जूटा मानते हैं जब तक वो कहानी हमारी साथ घटित नहीं हो जाती है और आज दिलीब भी अनंत संदूग वाली कहानी पर यकीन करने के लिए मजबूर हो गया था उसके हाथ आखिर अनंत संदूग जो लग गया था दिलीप खुश होते हुए कहता है ये क्या? मेरे हाथ तो अनंत संदूग लग गया वो अनंत संदूग जिसका ख़जाना कभी खाली नहीं होता दिलीप पागलों की तरह हसना शुरू कर देता है दिलीप खुशी से पगला गया था पागल होता भी कैसे नहीं उसके हाथ अनंत संदूग जो लग गया था दिली पुस अनंत संदूग को देखते हुए कहता है, मैं खरोड़ पती बन गया, मैं दुनिया का सबसे अमीर इनसान बन गया, मुझसे अमीर कोई नहीं, मैं ये सब कुछ ले जाओंगा, ये अनंत संदूग भी, ये सब कुछ मेरा है, मेरा है. दिली पागलों की तरह हसते हुए खुद के उपर अभिमान करी रहा था, कि तभी उसके दिमाग में एक और खयाल आ जाता है, उस खयाल से वो परिशान हो जाता है, अनंत संदूग मिलने से उसके चेहरे पर जितनी रौनक आई थी, धीरे धीरे वो रौनक उसके चेहरे पर से उड़ने लग गई थी, दिलीप परिशान होते हुए खुद से कहता है, नहीं नहीं, अगर मैं इस संदूग को यहां से कहीं और ले गया और किसी किस पर नजर पढ़ गई, तो मैं मुसीबत में पढ़ सकता हूँ, यह संदूग उसके हाथ लग सकता है और मैं नहीं चाहता यह संदूग मेरे सिवा किसी और के भी हाथो लगे, इसलिए मैं इस संदूग को यहीं पर रखूँगा, यहां से कहीं नहीं ले जाओँगा, यहीं इसकी सही जगा है, दिलीप अपने दिमाग और दोडाते हुए फिर खुद से बढ़ बढ़ाते हुए कहता है, मैं धीरे- हीरे-चवारात यहां से निकालते रहूँगा, जैसे-जैसे मुझे इसकी जरूरत पढ़ती जाएगी, एक साथ ज्यादा धन ले जाने में भी दिक्कत है, हां, हां मैं धीरे-धीरे यह सब कुछ करूँगा, सबर से काम ले दिलीप, सबर से काम ले जैसा दिलीप ने सोचा गुपत-धन की तरह गुपत ही रखा, उसके बाद दिलीप ने वो नक्षा जो उसके हाथ लगा था उसे हविली में तेह खाने के अंदर संडूग के अंदर ही रख दिया था, और साथ ही, उस मूर्ति में के जुमके को भी, वो इतना तो समझ ही गया था कि वो मूर्ति एक जिस से नदी का ध्वार खुलता था और अनन्त संदूग दिखाए देता था। दिलीप के हाथों वो अनन्त संदूग ऐसे ही नहीं लग गया था। इन सब चीजों के पीछे एक साज़िश थी एक सोची संची साज़िश। और वो साजिश किसी और की नहीं बलकि अगोरी की थी वो कुत्ता जो हवेली के अंदर दिलिप पर भॉब रहा था वो कोई और नहीं था बलकि अगोरी ही था जिसे यक्षनी ने कुत्ता बना दिया था अगोरी जान बुचकर दिलीप पर भौकते हुए उसे कमरे तक ले गया था ताकि उसकी नजर उस दर्वाजे पर पढ़ जाए वो जानता था कि अगर दिलीप एक बार तहकाने तक पहुँच गया तो उसकी नजर तहकाने में रखी संदूग पर जरूर पढ़ेगी क्योंकि वो गुप्त धनी ढूंड रहा था सालो बाद अगोरी को कोई ऐसा मिला था जो उसे यक्षुनी के श्राप से मुक्ति दिला कर वापस से इंसान रूप दिला सकता था इसलिए अगोरी ने आसानी से दिलीप को हवेली के अंदर खुसने दिया था उसे वहां तक ले किया था पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था जैसा अगोरी ने सोचा था दिलीप ने त्रिकोन हवनकुन का कभी उपयोग किया ही नहीं जिस कारण अगोरी का श्राप तूट नहीं पाया पर उसकी ये मेहनत बरबाद नहीं हुए सालो बाद अमोधिता की नजर जब उस अनन्थ संदूग पर पड़ी और उसके हाथों संदूग में रखा हुआ नक्षा और जुमका लगा और वो अनन्थ संदूग के पास पहुँची अमोधिता नहीं अगोरी को यक्षुणी के श्राप से छुटकारा दिलाया था जाने अंचाने में अगोरी जो काम दिलीप के हाथों नहीं करवा पाया था वो अमोधिता नहीं कर दिया था जब अनंत संदूग दिलीप के हाथ लग गया तो धीरे धीरे करके उसने उसका खजाना निकालना शुरू कर दिया और जानकी की भी उस खजानी के हीरे जवाहरा तो गेहनों पर नजर भी पड़ी और उसने दिलीप से पूछा भी उसके पास इतना सब कुछ कहां से आया पर दिलीप ने जानकी को कुछ नहीं बताया बस गुस्से के साथ कह दिया कि अपने काम से काम रखे वरना उसे हमेशा हमेशा के लिए उसके माईके छोड़ कर आ जाएगा और अपने लिए एक नई घर वाली ले आएगा जो से कुछ नहीं पूछा करेगी उस दिन के बाद से जानकी के फिर कभी हिम्मत नहीं हुई कि वो दिलीप से कुछ पूछ सके दिलीप हीरे जवाराद गेहने अनन संदूक में से निकाल कर लाता था और जानकी को दे दिया करता था और एक आदरश पतनी की तरह वो भी अपने पती से बिना कोई सवाल किये उन केहनों को अपने पास संभाल कर रख लिया करती थी सुदेश की भी इन सब चीजों पर नजर पड़ गई पर उसके भी हिम्मत नहीं हुई कि वो अपने जीजा से कुछ पूछ सके वो जानता था दिलीप से सवाल जवाब करना मतलब आफ़त को दावत देना इसलिए वो दोनों बहन भाई सब कुछ जानते हुए भी अंजान बने रहे उस दिन के बाद दिलीप कई बार हवेली में खेला गया और जब भी वो उस हवेली में जाता था उसे उस हवेली में एक अपना पन लगता था डर का तो दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था उसे ऐसा लगता था जैसे वो हवेली उसी के लिए बनी हो वही उस हवेली का मालिक हो और कई सालों से वो हवेली खुद अपने मालिक की तलाश कर रहे थी और उस हवेली ने ही उसे अपनाया हो जब से उसके हाथ अनंत संदूक लगा था हवेली के प्रती उसका डर भी खत्म हो गया था उसने सोच लिया था कि वो इस हवेली को ही अपना ठिकाना बनाएगा अपना घर बनाएगा दिलीप ने अपने पैसों के दम से वापस से हवेली को चमका दिया था उसे रहने लाइक बना दिया था दिलीप अपनी पत्नी बच्चे और साले के साथ हवेली में रहने के लिए आ गया इस बार जानकी और सुदेश ने दिलीप से सवाल तो पूछे पर हर बार की तरह इस बार भी दिलीप ने उनके सवालों के जवाब देने से मना कर दिया सीधे कह दिया या तु मेरे साथ हवेली में रहने चलो या फिर इस पागल अनुराग के साथ ग्रेवियार्ड कोठी में रहो पर वो ग्रेवियार्ट कोठी में नहीं रहने वाला था जानकी और सुदेश क्या करते वो लोग दिलीब के साथ जाने के लिए मजबूर थे वो उसके साथ उस रिष्टे की डोर से बंदे हुए थे जिसे वो चाहते हुए भी तोड़ नहीं सकते थे वो भी दिलीब के साथ ही हवेली में रहने के लिए चले गए पर बल्लू नहीं गया वो अनुराग के साथ ही रहा क्योंकि उसे ब्रिजेश्वर से किया हुआ वादा याद था इस बात से दिलीब बल्लू से बहुत नाराज था कि वो उसका पुष्टेरी नौकर होकर अनुराग के साथ रह रहा था उसे बल्लू में से गदारी की बू आ रही थी कुछी महीनों दिन में दिलीब के रंग बदल गए उसने गाउं में ही कई जमीन और खेट भी खरीदे गाउं वाली भी ये सोचकर हैरान थे कि उसके पास इतना पैसा कहां से आया जब दिलीब के पास पैसे आये तो उसके कई पैसे वाले दोस्त भी बने जिन में से दो रॉंका मुचो और बंगला मुडा गाउं के सरपंचों के बेटे रतन पाली और भूपेंद्र बक्षी थे जहां एक और दिलीब अमीर पर अमीर बनते जा रहा था वहीं दूसरी तरफ अनुराग गरीब पर गरीब होते जा रहा था ब्रिजेश्वेर उसके लिए जो पैसा छोड़ कर गया था वो भी खत्म होने लग गया था उसके समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे वो बिचारा करता भी तो क्या अभी तो उसकी स्कूल की पढ़ाई भी खत्म नहीं हुई थी वो बारवी काक्षा में पढ़ रहा था अनुराग ने कई बार बलू से बोला कि वो दिलीप के पास रहने के लिए चले जाए पर बलू नहीं गया बिना कोई भत्ते के अनुराग की सेवा करता गया कई बार तो वो अपनी जेब्ध खर्च से राशन ले आता था कहते हैं वक्त अच्छा हो या बुरा दोनों गुजर ही जाता है और अनुराग का बुरा वक्त भी गुजरने वाला था छे महीने बाद उसकी जिंदगी में एक नया पढ़ाव आया वो पढ़ाव जिसने उसकी जिंदगी बदल कर रख दी मिन सदियों से है पुराने ये है यक्षिनी के कहाने यक्षिनी एक आग है यक्षिनी तेरा ख्वाब है अग्षिनी जिए मेरा ना मैं पवन और आप सभी कर मेरे इस चैनल पर स्वाज़त रहे तो गाई आई होप सभी वड़िया होंगे चलिए गाईस गेम को में खेलेंगे और गेम को कर चुको में स्टार्ट और कलेकरेंगे अपने सारी कॉइंस को एसी बढ़ते देंगे ते जीवें आप सभी को मेरी तब से हैपी रिखाव ली गाईस यक्षिनी की सभी एपिसोड सबसे पहले इस तुन ने के लिए हमारे चैनल पर जिरू संस्क्राइब करें सब्सक्राइब करेंगे जब यह सब्सक्राइब करेंगे इस बोक्स में पतारी क्या है इस बाद में उपर करेंगे अभी के लेंगे में अपने जैन को इदर आठी ट्रेन को पर जम ख़लेना चाहिए था ज़िए साइड से निकल लिए बढ़ब करके अब मेली मेगनेट को कोई फाल है त्रेमर में मूवमें ठान लेगा वाइव जो भी चल पर नहीं हो चैनल को जो सब्सक्राइब करेंगे साथ में में मेरे ट्रिप्री इसमेल को भी आल पर सेलेग कर लेंगे थांक्स वर वाचिंग इन इस वीडियो बाइगाइज